अस्सलामुअलैकुम साथियों, कैसे हैं आप सब। आज मैं आप लोगों के लिए Chicken Sezhwan Fried Rice की बहुत ही मज़ेदार सी रेसिपी लेकर आई हूँ। ये रेसिपी मेरी एक सब्सक्राइबर की फरमाइश पर मैं बना रही हूँ। बहुत ही मज़ेदार फ्राइड राइस बनके तैयार होता है, बिल्कुल होटलों की तरह। तो आइए बिना देरी के रेसिपी स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने बासमती चावल लिए हैं। चार कप बासमती चावल को मैंने पहले भिगो दिया था और उसके बाद मैंने नमक डाल के अच्छे से इसे बॉईल करके ठंडा कर लिया है। 200 ग्राम बोनलेस चिकन लिया है मैंने, इसके आधा इंच के टुकड़े करके इसे नमक और अदरक लहसुन डाल के बॉईल कर लिया है और इसमें करीबन तीन टेबलस्पून पानी बचा लिया था मैंने सूप का। चार अंडे लेकर मैंने इसमें नमक और काली मिर्चों का पाउडर थोड़ा सा डाल के इसे अच्छे से फेंट लिया है मैंने। अभी जिस कढ़ाई में हमें बनाना है उस कढ़ाई में मैंने दो टेबलस्पून कुकिंग ऑयल डालकर अच्छे से इस तरीके से सब तरफ फैला लिया है ताकि हम जब इसमें अंडा डालें तो ये अंडा इसमें चिपके नहीं। आंच को हमें मीडियम ही रखना है। अंडा डालने के बाद हमें अंडे को अच्छे से पहले सब बाजू फैला लेना है। डायरेक्ट हमें इसे घोटना नहीं है क्योंकि डायरेक्ट घोटने से अंडे के बहुत ही बारीक बारीक टुकड़े हो जाते हैं जो हमें नहीं चाहिए। इस तरीके से हमें बड़े-बड़े टुकड़ों में अंडे को तोड़ लेना है। जब ये अंडा सुनहरी हो जाए, अच्छे से पक जाए तो हमें इसके छोटे-छोटे पीस कर लेने हैं, बहुत ज़्यादा बारीक नहीं करना है। अब हम ये अंडे को फ्राई करके निकाल लेंगे। इसी कढ़ाई में हमें फ्राइड राइस बनानी है। तो यहाँ पर मैंने आंच को मीडियम रखा है और यहाँ पर तीन टेबलस्पून कुकिंग ऑयल मैं डाल रही हूँ। ऑयल जब अच्छे से गर्म हो जाएगा तो हरी प्याज का जो सफ़ेद वाला हिस्सा होता है वो हम इसमें डाल देंगे चॉप करके और हमें इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। प्याज को हमें कलर नहीं देना है, सिर्फ तेल में भून लेना है थोड़ा सा। इसके साथ दो टेबलस्पून अदरक और लहसुन को मैंने चॉपर में चॉप कर लिया था, ये मैं डाल रही हूँ इसमें। पिसा हुआ पेस्ट मत डालिएगा। और एक टेबलस्पून हरी मिर्चों को चॉपर में इसको भी मैंने चॉप कर लिया है। इसे हमें अच्छे से भुनना है खुशबू आने तक। आंच मीडियम रखिएगा, हाई फ्लेम पे ज़्यादा मत बनाइएगा, नहीं तो ये चिपकने लगता है। इसके साथ मैंने ये चिकन पहले इसमें डाल दिया है। चिकन जो मैंने बॉईल किया था इसमें तीन टेबलस्पून पानी मैंने बचा लिया था। और ये सेजवान मैं डाल रही हूँ, दो टेबलस्पून सेजवान डाली है। चिकन का जो हम सूप डालते हैं ना, उससे चावलों में बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है, तो आप ज़रूर डालिएगा ये सूप। तो अभी मैं इसे पहले अच्छे से मिक्स कर लूँगी। चिकन का पानी भी आहिस्ते आहिस्ते सूख जाएगा इसका। जब ये थोड़ा मिक्स हो जाएगा तो हम इसके अंदर काली मिर्चों का पाउडर, ब्लैक पेपर पाउडर मैंने इसमें दो टीस्पून डाला है। चाइनीज़ नमक इसमें डालना है। चाइनीज़ वाले खानों में चाइनीज़ नमक ज़रूर डालते हैं, अगर आपको नहीं डालना है तो आप स्किप कर सकते हैं। और हमारे खाने का नमक हम टेस्ट के अकॉर्डिंग डालेंगे। हाफ टी स्पून मैंने फूड कलर डाला है ऑरेंज वाला, जिससे चावलों का बहुत ही अच्छा कलर आता है। इसे हमें अच्छे से पहले मिक्स कर लेना है।
अब मैं इसमें हरी प्याज का हरा वाला हिस्सा जो है वो भी मैंने बारीक बारीक चॉप करके डाल दिया है। चावलों को अब हम इसी वक्त डाल देंगे। सब चीज़ों को हमें आहिस्ता आहिस्ता करके इसमें मिक्स करना है। अब इसके साथ मैं कुछ सॉस डाल रही हूँ। ग्रीन चिली सॉस मैंने दो टेबलस्पून भरकर इसमें डाली है। इसी के साथ रेड चिल्ली सॉस भी दो टेबलस्पून भर के और दो टेबलस्पून मैंने सोया सॉस डाला है इसमें। अंडे जो हमने फ्राई किए थे वो हम इसमें डाल देंगे। तमाम चीज़ों को डालने के बाद हमें हल्के हाथ से इसे मिक्स करना है। चाइनीज़ वाले जो होते हैं, ढाबे वाले होते हैं, वो बहुत थोड़ी क्वांटिटी में चाहे फ्राइड राइस बनाते हैं, इसके लिए वो बहुत ही आसानी से उसे मिक्स कर लेते हैं। हमें ज़्यादा क्वांटिटी में घर में बनाना होता है, इसके लिए हमें इस तरीके से हल्के हाथ से इसे मिक्स करना है। आप चाहें तो दो चम्मच की मदद से भी इसे मिक्स कर सकते हैं। और जब आप चावल बॉईल करें तो उसे एटी परसेंट ही कुक कीजिएगा। तो ये देखिए हमारे खिले खिले चावल फ्राइड राइस की शक्ल में बनके बिल्कुल तैयार हैं। थोड़ा सा हरी प्याज मैंने बचा लिया था, ये मैं एंड में डाल रही हूँ। तो ये हमारा chicken Sezhwan fried rice बनके बिल्कुल तैयार हो गया है। आप शेजवान चटनी के साथ इसे खाएंगे तो बहुत ही मज़ेदार लगता है। ये रेसिपी ट्राई ज़रूर कीजिएगा और अगर पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। इंशाअल्लाह आपसे फिर जल्दी मुलाकात होगी एक नई और मज़ेदार रेसिपी के साथ। तब तक के लिए इजाज़त चाहती हूँ। अल्लाह हाफिज़।